अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो True Media चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आईक़ोन को ख्लिक करना ना भूलें इस वीडियो को लाइक वेकिमेंट्स जरूर करें आपका अपना चैनल True Media मैं सरप्रत्रम आप सभी का, سभी उपस्तित जनों का, जिसमें मेरी बहन बेटियां भी हैं, और सब कभी मित्र हैं, प्रनाम करता हूँ, और ट्रू मीडिया का, और मैं आरेज़ी का बड़े बड़े दिल से स्वागत करता हूँ, कि जनों ने मुझे यहां लाकर कर खड़ा किया, शभी दर्सकों को शुरताओं को, मेरा कोटी-कोटी नमन दोहों की बात कही थी दोहों से ही सुरू कर देता हूँ बरतवान समय देखेंगे कि चमक दिखावा ढोंग का आया ऐसा दोर बाहर से हम बाहर से हम और कुछ बीतर से कुछ और देखेंगे आप एक दोहा दे रहा हूँ, समरपित कर रहा हूँ लोगों की उस इस्तिति के लिए कि लोग मनसिक रूप से प्रभू को समरपित करते हैं लेकिन सचाई यह है कि जो जहां पूजा करनी चाहिए वहाँ पर नहीं होती है एक दोहा आरी जी समर्पत कर रहें देखेंगे कि रंग रोगन से रंग लिये कोठी महल मकान मन की कुटिया नारंगी जिसमे है भगवान और एक वोतरश मैं आपके सामने देना चाहता हूँ जिसमें मैं भी जी रहा हूँ एक और बढ़ापिका दर्द देखेंगे आप कि योवन में हावी रही ऐस कैस की होड ब्रद हुए प्रभनाम का लिया दुशाला ओड और ब्रद हुए हरे नाम का लिया दुशाला ओड एक दोहा और मैं अपने लिए देना चाहता हूँ अपने लिए एक दोहा देखेंगे आप कि गफिला तेरी जिन्दगी गफिला तेरी जिन्दगी कुछ दिन की महमान फिर क्यों मूरक कर रहा तन धन पर अभिवान और मैं बहुत आवारी हूँ पुरहे ट्रू मीडिया का मेरी तर्फ से हर दिकावार और उन्हें नमन करता हूँ सभी के लिए एक मुक तक देना चाहता हूँ वर्तमान इस्तिती पर आप देखेंगे कि देश में जुलंत समश्या है भर्ष्टाचार की वो जवी भी था आज भी है और उसका कारण क्या है एक मुक तक देखेंगे आप कि जब तक हाथों में बोतल पवा प्याले होंगे जब तक हाथों में बोतल पवा प्याले होंगे जब तक हम सब मन और मत के काले होंगे जब तक हम सब मन और मत के काले होंगे जब तक अच्छे लोग नहीं सत्ता में आते तब तक ब्रष्टा चार और घोटाले होंगे तब तक ब्रष्टा चार और घोटाले होंगे देश के लिए जिनकी वज़ा से हम आज़ाद हुए मैं उन सहीदों के नाम चालान देना चाहता हूँ आरजी ने भी आद किया था भगशी जी को मैं नमन करता हूँ उन सहीदों को कोट कोट नमन जिनकी वज़े से आज हम खुली हवा में शांस ले रहे हैं देखेंगे आप सुभे लिखा है शाम लिखा है सत्य प्रेम पैगाम लिखा है सत्य प्रेम पैगाम लिखा है जो शहीद हो गए वतन पर उनका दिल पर नम लिखा है मेरे सामने मात्र सक्ती है और मैं मात्र सक्ती के लिए अगर चार लाइन न दूँ तो ये आज की काबिशंदे आधुरी मानी जाएगी मैं दे रहा हूँ मात्र सक्ती के लिए कि नहीं तेरी ये काया है नहीं तेरी ये दौलत है नहीं ये नाम भी तेरा नहीं तेरी ये शौरत है जिसे तू अपना कहता है नहीं है वो भी कुछ तेरा हमारे आर्जी नहीं तका घूमने का अपने को बीमारी है मैं घूमता रहता हूं क्यों गूमता हूं? उस बातके लिए चार लाइं दे रहूं быть आपके लिए जाते रहिए मिलते और मिलाते रहिए प्रेम सार है जग जीवन का प्रेम सुधा बर्शाते रहिए प्रेम सार है जग जीवन का प्रेम सुधा बर्शाते रहिए और इंसान होकर के इंसान के काम ना आये तो वो कोई इंसान नहीं होता इस बात पर भी शाल लाइन आपके लिए और देखेंगे आप के आखिर वो मानव क्या मानव जो ना एकाम किसी के आखिर वो नेना क्या नेना जिसमें बहे ना असर खुसी के आखिर वो वाणी क्या वाणी जिसने बोलन दिये हसी के आखिर वो पल भी क्या पल जो बीते ना संग दीन दुखी के और मैं चाल लाइन दे करके अपनी बात को बाणी को विराम देना चाहूँगा बरत्मान समय हमें कहां तक ले आया है इस बात पर ऑनलाइन का जवाना आनन्द का और हसी का आनन लेंगे आप देखेंगे वो भी देखिए के जिंदगी कितनी सुहानी और फाइन हो गई जिन्दगी कितनी शुहानी और फाइन हो गई शान शौकत भी कसम से और शाइन हो गई शान शौकत भी कसम से और शाइन हो गई ओन लाइन का जमाना आ गया है दोस्तो आउनलाइन का जमाना आगया है दोस्तो इसलिए अब महबत भी आउनलाइन हो गई अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकोन को क्लिक करना ना भूलें इस वीडियो को लाइक वे कमेंट्स जरूर करें आपका अपना चैनल ट्रू मीडिया